नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डीजे SANJAY JOSHI और हमारे YouTube channel musician SANJAY JOSHI में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जो ढोलक के चाटी और बेस का और तबले के दाईं और बाइक का जो माइक सेटिंग होता है वो मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, जो आपको पीछे मिक्सर दिख रहा होगा यह है साउंड क्राफ्ट कंपनी का सिग्नेचर 22 मिक्सर। दोस्तों, जो मैंने पिछले अभी दो वीडियो डाले थे तो काफ़ी सब्सक्राइबर के मेरे पास कमेंट आए कि सर जब हम लाइव शो में या लाइव प्रोग्राम में कोई साउंड सेटअप लगाते हैं तो ढोलक और तबले का माइक सेटिंग करने में बहुत समस्या आती है, तो आप हमें कोई जेन्युइन सेटिंग बता दीजिए या कोई और भी सेटिंग हो तो। दोस्तों, आज इसी के ऊपर मैंने वीडियो बनाया है। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, आपके पास कोई सा भी मिक्सर हो तो सबसे पहले हम जैसे यहाँ पे ग्यारह नंबर लिखा है, सपोज़ हमने इसमें अपना माइक डाल दिया और वो माइक डाला हमने ढोलक के चांटी का दाएं का। तो इन माइक को इनपुट करने के बाद में सबसे पहले जो अपने पास वॉल्यूम आएगा वो आ गया गेन का। तो गेन में अगर हम सबसे पहले जेन्युइन सेटिंग की बात करें तो उसके अंदर जो गेन है उसको हम थोड़ा सेंटर से जो आगे एक पॉइंट बढ़ा बढ़ा देंगे, छः नंबर पे कर देंगे। उसके बाद में जो अपना ट्रेबल का स्विच है शार्पनेस का, उसको हम सेंटर से एक कम कर देंगे चार पे। और ये एक्स्ट्रा स्विच है अपने क्लियरिटी के लिए साउंड क्राफ्ट मिक्सर में, आपके पास ज़रूरी नहीं है ऐसा मिक्सर हो तो इसको हम थोड़ा स्किप कर देते हैं एक बार, और अगर आपके पास हो तो इसको सेंटर में कर दीजिए। उसके बाद बात करते हैं हम मिड की। तो जब मिड की बात करें तो मिड को हमको, अगर आप ढोलक के चांटी पे माइक दे रहे हो तो आपको मिड को सेंटर से एक आगे बढ़ाना है छः पे, और अगर और ज़्यादा थोड़ी क्लियरिटी चाहिए तो आप सात से ज़्यादा नहीं करें इसको, तो नहीं तो ज़्यादा फिर आवाज़ में टन टन ज़्यादा आवाज़ आएगी। उसके बाद में ये भी क्लियरिटी यहीं पे रखेंगे इसको। फिर उसके बाद में हम बेस की बात करें तो ये एक्स्ट्रा स्विच इसके अंदर साउंड क्राफ्ट में, अगर आपके पास ये मिक्सर तो इसको आप सेंटर में कर दीजिए, और अगर नहीं है तो इसको स्किप कर दीजिए। अब बात आती है बेस की, एल एफ के यहाँ पे लिखा हुआ है, देख लो, एल एफ मतलब लो फ्रिक्वेंसी। और ऊपर बात करें तो यहाँ पे लिखा हुआ था H M F high mid frequency, और ये लिखा हुआ था एच एफ मतलब हाई फ्रिक्वेंसी। तो अब हम बात करते हैं लो फ्रिक्वेंसी की। लो फ्रिक्वेंसी मतलब बेस का वॉल्यूम। तो बेस को अपने को अगर ढोलक के चांटी की बात आए तो अपने को बेस को कम करना पड़ेगा, क्योंकि चांटी में माइक दिया हमने, तो हम एक क्या करेंगे, तो सेंटर है उसे एक दो पॉइंट कम कर देंगे, मतलब अपना स्टार्टिंग से हो गया एक दो तीन नंबर पे। जो अपना मिक्सर होता है उसका आप जैसे पॉइंट गिनोगे तो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, तीन या साढ़े तीन के आसपास कर दीजिए। ये इसका सेंटर हो गया। यहाँ पे यहाँ पे नंबरिंग नंबरिंग अलग है थोड़ी। अब उसके बाद में अगर हम बात करें वॉल्यूम की, मेन स्लाइड के वॉल्यूम की, तो नीचे आएंगे तो जो अपना स्लाइड का वॉल्यूम होगा उसको अपने को इतना ओपन करना है जहाँ तक साउंड का विसल नहीं आए। अगर साउंड का विसल आ रहा है तो फिर आप थोड़ा सा वॉल्यूम नीचे डाउन कर दीजिए, बाकी आप उतना वॉल्यूम खोल दीजिए जहाँ तक आप आराम से खोल सकते हो। तो ये तो हुई ढोलक के चांटे की बात। अब हम बात करते हैं बेस की। तो वापस आ जाते हैं इसके अंदर। अब हम बात करते हैं पहले हमने ग्यारह नंबर में ढोलक का चाटी का लगाया था, अब हम बारह नंबर में ढोलक का बेस का लगाते हैं। तो यहाँ पे हमने बारह नंबर में ढोलक का माइक का इनपुट बेस का दे दिया। तो इनपुट देने के बाद में सबसे पहले गेन की बात आती है। तो गेन को भी हम जहाँ चाटी वाला किया था उससे थोड़ा सा कम सेंटर में कर लेंगे। वहाँ करने के बाद में ट्रेबल को अपने को सेंटर से एक और दो पॉइंट कम करना है और क्लैरिटी को हम छोड़ देते हैं। उसके बाद में मिड की बात आती है तो मिड को भी हम दो पॉइंट कम कर लेते हैं, सेंटर से दो कम कर लेते हैं। उसके बाद में अगर बेस की बात आती है तो ये जो इसमें एक्स्ट्रा स्विच है तो ये बेस का अगर आपको बताना तो बेस वाला स्विच आपका ये काम आएगा। जो आपके तीन स्विच होंगे उसके अंदर तीन वॉल्यूम होंगे, हाई फ्रिक्वेंसी का, मिड फ्रिक्वेंसी का और लो फ्रिक्वेंसी मतलब बेस का। तो जो बेस का स्विच है अगर हम बेस पे दे रहे हैं तो नो डाउटली आपको पता बेस ज़्यादा देना पड़ेगा। तो अपने सेंटर से एक और दो कर देंगे, मतलब अप्रोक्स हो गया ये सेंटर हो गया पाँच नंबर, ये छः नंबर, ये सात नंबर। सात नंबर पे अपने को करना है ढोलक का बेस, और जो मिड है उसको हमको करना है एक तीन नंबर पे, और ट्रेबल को भी करना है तीन नंबर पे। अपन को इसको ट्रेबल और मिड को बंद नहीं करना, इससे माइक की क्वालिटी ख़त्म हो जाएगी, इसलिए आप बेस समझ के इसको ट्रेबल और मिड को बंद नहीं करें। उसके बाद अपने को वॉल्यूम उसका उतना करना है जितना आपका स्पीकर सहन कर सके, स्पीकर में आवाज़ फटे नहीं और ज़्यादा ढोलक की आवाज़ गूँ गूँ ऐसे करके नहीं आए। तो इसलिए आप उसका भी वॉल्यूम उतना ही करें जितना सिंगर की भी आवाज़ दबे नहीं और ढोलक का बेस भी अच्छा है। तो ये तो थी इसकी जेन्युइन सेटिंग। अब हम बात करते हैं कि अगर अच्छी सेटिंग करनी है तो क्या करें। तो सबसे पहले अगर हम ढोलक के चाटी की बात करें तो आपको जो आपको ग्यारह नंबर में हमने ढोलक का चाटी डाला था तो उसमें देखो हॉल के अंदर अलग ढोलक और तबले का माइक सेट होता है और ओपन में अलग सेट होता है। तो दोस्तों जो मेन बात तो ये होती है कि जैसे ढोलक चांटी का है तो आवाज़ अपने को थोड़ी तीखी और शार्पनेस में देनी है ताकि आवाज़ अच्छी सुनाई दे। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप अगर आपको एक नॉर्मल सेटिंग करना है तो आप सब स्विच को सेंटर में कर दीजिए, और उसके बाद में जैसे आपका ट्रेबल हो गया, आपका मिड हो गया और आपका जो बेस आता है तो चाटी के अंदर बेस कम देना चाहिए। तो आप बेस को सेंटर में नहीं करना, आपको बेस को थोड़ा सा कम कर दीजिए। बेस को कम करने करने के बाद में आप थोड़ा मिड को थोड़ा हाई कर दीजिए, जैसे पाँच की जगह छः पे कर दीजिए, और ट्रेबल है उसको सेंटर की जगह एक कम कर दीजिए। आप ये भी सेटिंग कर सकते हो और वॉल्यूम को फिर आप कम ज़्यादा कर लीजिए ताकि जितना आपको ज़रूरत हो। और अगर उसके बाद में हम बात करें ढोलक के बेस की, तो ढोलक का बेस हमने बारह नंबर में डाला था। उसके बाद में आपको यहाँ पे आपको सेंटर में रखना है और उसके बाद में ये गेन है, गेन को आपको उतना खोलना है जितना आवाज़ आपकी फटे नहीं, वॉल्यूम आप ज़्यादा हाई कम कर सकते हो। उसके बाद में अपने को ट्रेबल और मिड को कम ही रखना है, अप्रॉक्स तीन से चार के आसपास, ठीक है। दो से कम भी नहीं करना, चार से ज़्यादा भी नहीं करना, उसके अंदर आप आराम से रख सकते हो। उसके बाद में बेस की बात है तो बेस आपको सेंटर से ज़्यादा ही करना पड़ेगा। अप्रॉक्स मैं आपको कहता हूँ कि आप सात नंबर, साढ़े छः नंबर, छः नंबर से तो कम करना ही मत। छः नंबर से आप कम करोगे तो बेस बहुत कम आएगा, इसलिए आप छः से सात तक बेस को रखिए। और जो नीचे से इसका मेन स्लाइड वॉल्यूम है उसको भी आप उतना खोल दीजिए जहाँ तक आवाज़ फटे नहीं। ये भी आप सेटिंग कर सकते हो। तो दोस्तों चलो मैं आपको लाइव अपनी आवाज़ से समझा देता हूँ। जैसे अभी आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है तो ये मैंने सिंगिंग के जो हम नॉर्मल जैसे पॉडकास्टिंग वॉइस ओवर करते हैं माइक के अंदर जो आपको सुनाई दे रही है वैसे सेटिंग की हुई है मैंने। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप ढोलक के चांटी पे माइक लगाते हो तो आपको पता है आवाज़ आपको थोड़ी तीखी करनी है, क्वालिटी देनी है। तो जैसे मैं मीड को थोड़ा हाई करूँगा तो मेरी आवाज़ देखो थोड़ी चेंज हो जाएगी। आप मेरी आवाज़ सुन सकते हो, हेलो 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 हेलो, थोड़ी मेरी आवाज़ थोड़ी चेंज हो गई है। वैसे आप इसे ढोलक पे कर सकते हो, चांटी पे। अगर हम बेस की बात करें तो आपको मिड को वापस तीन नंबर पे कर देना है, ट्रेबल को भी तीन नंबर पे कर देना है। और बेस की बात करें तो बेस में आपको थोड़ा बेस हाई करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो मेरी आवाज़ भारी आने लग गई है। ऐसे ही आपको सेटिंग करके समझना है। ये मैंने आपको जेन्युइन सेटिंग बताई है। आपको सबसे पहले इसका कॉमन सेंस होना चाहिए कि हम कौन से सेटिंग कौन से माइक पे दे रहे हैं। ये वापस मैंने इसका बेस कम कर दिया है एक एज ए वॉइस ओवर के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों यही मैं बात आपको समझाना चाह रहा हूँ कि आपको थोड़ा कॉमन सेंस होना चाहिए साउंड से रिलेटेड कि आपने ढोलक का चांटी का माइक लगाया तो आपको समझना चाहिए कि ढोलक की चांटी की आवाज़ कैसी आ रही है, उसी पे आपको वर्क करना है। और बेस की आवाज़ बाएँ की आवाज़ कैसी आ रही है तो उसी पे आपको वर्क करना है। तो दोस्तों ये तो थी ढोलक की बात। अब हम तबले की बात करते हैं। अगर आप तबले पे दो माइक लगाते हो तो आप ऐसी सेटिंग ही कर दीजिए जो मैंने ढोलक की बताई है। दोनों पे अलग अलग माइक लग जाएगा। तबले के दाएँ पे चांटी वाला माइक लग जाएगा और बाएँ पे बाएँ वाला माइक लग जाएगा। अगर आप एक माइक लगाते हो तो आपको सेटिंग कौन सी करनी है वो मैं चलो आपको बता देता हूँ। दोस्तों अगर मैं आपको बताऊँ कि अगर आपको तबले पर एक ही माइक लगाना है तो आपको क्या करना रहेगा। आपको सबसे पहले जो आपको गेन है थोड़ा हाई करना पड़ेगा, क्योंकि हम सारी क्वालिटी एक ही माइक में दे रहे हैं। तो हम गेन को सात नंबर पर खोल देंगे, उसके बाद में हम ट्रेबल को छः नंबर पर खोल देंगे और मिड को सात नंबर पर खोल देंगे और बेस को भी सात नंबर पर खोल देंगे। ये सेटिंग आप देख लीजिए, गेन को सात नंबर पे, ट्रेबल जो हाई फ्रिक्वेंसी है उसको छः नंबर पे, और जो मिड है उसको सात नंबर पे, और जो बेस है उसको सात नंबर पे। ये बेस नीचे आ गया लो फ्रिक्वेंसी। दोस्तों अब बात रही वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम आपको उतना अप करना है जहाँ तक विसल नहीं आए। आप उतना वॉल्यूम अप कर दीजिए जहाँ तक विसल नहीं आए। बाकी अगर चलते प्रोग्राम में थोड़ी विसल आ रही है तो आप वॉल्यूम को नीचे नहीं करें, वॉल्यूम कम नहीं करना। आपको एक ही काम करना है, जो आपका ट्रेबल होता है आपको ट्रेबल को थोड़ा सा कम कर देना है, या तो साढ़े पाँच पे या पाँच पे सेंटर में कर दीजिए, उससे आपके माइक की क्वालिटी भी कम नहीं होगी और बहुत अच्छा साउंड आएगा। दोस्तों ये थी एकदम जेन्युइन सेटिंग। दोस्तों आज मैंने आपको दोनों सेटिंग बताई है। हो सकता है तो मैं आपको ढोलक का लाइव डेमो भी दे दूंगा।
तो दोस्तों आज मैंने आपको दो सेटिंग सिखाई है, तबले की और ढोलक की। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट जरूर करें। और दोस्तों कमेंट में यही बताएं कि अगर आपको सिंगर के जो सिंगर के वॉल्यूम की सेटिंग होती है, माइक की सेटिंग होती है, अगर आपको वो सीखनी हो तो आप उसका भी मुझे कमेंट करें। धन्यवाद।